नमस्कार, आप देख रहे हैं All India News 24x7। खबर हम लेकर आ रहे हैं यूपी के देवरिया से। योगी राज में दलित सुरक्षित नहीं, गांव छोड़ पलायन करने को मजबूर हुए दलित परिवार। योगी राज में दलित सुरक्षित नहीं है, यह कहना भी गलत नहीं होगा कि एक दलित परिवार को दबंगों ने जमकर पिटाई कर दी और गांव में आने पर भी प्रतिबंध लगा दिया। तभी से दलित परिवार अधिकारियों का चक्कर लगा रहा है, लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई है। यह पूरा मामला देवरिया जनपद के लार थाना क्षेत्र के बरडीहा तलपत गांव का है। इस गांव में चार घर दलित परिवार के हैं और अपनी गुजर बसर इसी तरह करते रहते हैं, लेकिन गांव के कुछ दबंग लोग इन्हें हर काम करने पर मजबूर करते हैं और नहीं करने पर इन परिवार को प्रताड़ित किया जाता है, जिसकी शिकायत एक पीड़ित परिवार ने थाने को दे दी और अनजाने में मुकदमा दर्ज हो गया। उसके बाद दबंगों ने एक दलित परिवार पर मुकदमा सुलह करने का दबाव बनाने लगे। सुलह से इनकार करने पर दबंगों ने दलित की जमकर पिटाई कर दी। पुलिस ने पीड़ित परिवार पर ही गंभीर धाराओं के साथ मुकदमा दर्ज कर दी। वहीं जब घायल दलित परिवार अपनी फरियाद थानेदार को दी तो दलित परिवार को थाने में ही दो दिन तक बैठा दिया। पीड़ित परिवार का आरोप है कि हमारे गांव में कुछ दबंग लोगों से कुछ माह पहले मारपीट हो गई थी। घटना की जांच कर पुलिस ने घटना में लिप्त कुछ लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया था। दबंगों ने मुकदमा सुलह कराने के लिए पीड़ित परिवार के लोगों पर दबाव बनाने लगे। सुलह से इनकार करने पर पीड़ित से दोबारा मारपीट कर बुरी तरह घायल कर दिया गया। दलित अपनी जान बचाने के लिए घर में घुसे तो दबंग लोग उग्र हो गए और घर में घुसकर बच्चियों के साथ अभद्रता करने लगे। दबंगों का कहना है कि तुम लोग दलित हो, दायरे में रहो। दलितों को मारपीट कर घायल कर दिया गया, जिसकी शिकायत पीड़ित परिवार थाने को देते रहे, लेकिन दबंगों के दबाव में कोई सुनवाई नहीं हो रही है। इससे आहत आकर अपना गाँव छोड़ने पर मजबूर है। अगर सरकार हम लोगों की नहीं सुनती है तो मजबूरन हम लोगों को गांव छोड़कर जाना पड़ेगा। दलित परिवार लगातार
हुआ था।
हम लोग लार से आ रहे थे।
अधिकारियों से अपने गुहार लगाता रहा,
हुँ।
रास्ता पर वो एक हाथ में मोबाइल चला रहे थे, एक हाथ गाड़ी चला रहे थे।
लेकिन आज तक कोई कार्यवाही नहीं हुई।
हुँ।
देवरिया से रवि प्रकाश की रिपोर्ट।
वो हारन भी नहीं मारे। हम लोग को बोल रहे हैं कि साइड दो। हम लोग बोले भैया आप साइड किस तरह दे, आप हारन भी नहीं मारे, किस तरह साइड दे।
खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए All India News 24x7।
हुँ।
उतर को हम लोग को गाड़ी उड़ी देने लगे, चमरिया उमरिया कहने लगे और फफेला पकड़ लिए, कॉलर पकड़ लिए।
हुँ। हुँ।
हम लोग सौ नंबर पर फ़ोन कर रहे तो बोल रहे देख रहे हैं कौन सा सौ नंबर आ रहा है।
हुँ।
कितने सौ नंबर आ
तो तो द्वार पर हम लोग चले आए वो गाड़ी से, चार पहिया से, बोलेरो से।
हुँ।
वो आकर मारने लगे, हम लोग को भी मारे, हमारे औरत को भी मारे, हमारे चाची उची को मारे, घर में ढुक कर हमारे बहन उनको छेड़खानी भी किए।
हुँ।
वो वो लोग का चार बार ऐसा कांड हो चुका है।
हुँ।
अब पुलिस आई, वो भी बहुत लेट से आई पुलिस। हम लोग चार पाँच बार फ़ोन किए तब पुलिस आई।
हुँ।
पुलिस आई, हमको लेके गई, कपार फट गया था, ब्लड पूरा गिर रहा था। पुलिस लेके गई तो हम लोग हमारा दो दिन पर मेडिकल कराया, एक भी टैबलेट भी नहीं दिया वहाँ पर खाने के लिए।
हुँ। आप लोग क्या चाहते हैं?
हम लोग यही चाहते हैं, हम लोग अन्याय चाह रहे हैं कि बढ़िया से हम लोग रहें, सुरक्षित से रहें। हम लोग साथ हम लोग मारपीट करना नहीं चाहते हैं, हम लोग का सुनवाई हो बस। वो लोग दबंग आदमी, वो लोग के साथ बहुत कुल आदमी है।
हुँ, क्या करते हैं वो लोग?
वो लोग क्या करते हैं, हर लोग दस दस दिन पर पंद्रह दिन पर टोरबारी बोलते हैं, आते हैं तो उल्टा सीधा बोलते हैं। उसके बाद हम लोग बोलते हैं तो मारपीट करने लगते हैं सब।
हुँ, क्या नाम है?
हमारा हमारा अवनीश कुमार, बल्डिया दरपत, लार थाना।
हुँ। कहाँ के रहने वाले हैं?